नमस्कार मित्रों, मैं हूं डॉक्टर अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं Tejas News 167। इस समय हम हैं जयपुर पिंक सिटी के रेलवे स्टेशन पर और ये यात्रा है हमारी माता वैष्णो देवी की, कटरा की, जम्मू की और वहां आसपास स्थित प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों की। तो यदि आप भी आ, माता वैष्णो देवी की यात्रा का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। इस वीडियो में हम आपको माता वैष्णो देवी की यात्रा से संबंधित सारी छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन देंगे कि वैष्णो देवी के लिए आपको किन साधनों से जाना है, कैसे आप वहां जाएं, किस मौसम में जाएं, कहां रुकें, किस तरह से यात्रा हो, तो कम से कम बजट में अच्छी से अच्छी यात्रा का संपूर्ण विवरण आपको इस सीरीज में मिलेगा। तो जम्मू और श्रीनगर की यात्रा शुरू करने से पहले ये बताना ज़रूरी है कि इस यात्रा से संबंधित इस सीरीज की या इस ब्लॉग की ज़रूरत क्यों है। और क्योंकि हमने देखा है कि बहुत से लोग जिनको पूरी जानकारी नहीं होती है माँ वैष्णो देवी की यात्रा से संबंधित या श्रीनगर, पहलगांव, सोनमर्ग, गुलमर्ग की यात्रा से संबंधित, वो लोग मनमाने तरीके से चले जाते हैं। कई बार बहुत गलत मौसम में चले जाते हैं, कई बार जाने के उनके पास ठीक साधन नहीं मिल पाते और कई बार उनको टूर पैकेज वगैरह गलत मिल जाते हैं, जिसकी जगह, जिसके कारण उनको जहाँ पर पच्चीस तीस हजार रुपये लगने चाहिए वहाँ साठ सत्तर हजार रुपये लग जाते हैं। इसके बाद भी जानकारी के अभाव में बहुत महंगे होटल ले लेते हैं, भोजन की उचित व्यवस्था नहीं हो पाती है। तो कुल मिलाकर के एक बहुत ही आनंदमय और सुरम्य यात्रा जो है वो उनकी बजट के हिसाब से भी बहुत अधिक पड़ जाती है और उसके बाद भी उतना उनको मजा, उतना आनंद आ नहीं पाता है और काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए यदि आपके साथ में ऐसा कहीं कुछ न हो, इसलिए ये सारे वीडियोस हम यूट्यूब पर अपलोड कर रहे हैं, जिसमें बॉल बाय बॉल कमेंट्री की जाएगी या आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे इस पूरी यात्रा को कम से कम बजट में, रीजनेबल रेट में अच्छे से संपन्न करना है, जो कि आपके जीवन की एक बहुत ही आनंदमय और मधुर यात्रा बन सके, जो आपके स्मृति पटल पर चिर स्थायी हो। तो अब हम आपको जम्मू और कश्मीर यात्रा की रूपरेखा पहले बता देते हैं, इसके बाद में एक एक करके सारे वीडियोस अपलोड करेंगे। इस यात्रा के अंतर्गत हम सबसे पहले जयपुर से जम्मू जाएंगे और जम्मू से कटरा जाएंगे। कटरा जहां की मां वैष्णो देवी का भव्य ऐतिहासिक और दिव्य आध्यात्मिक मंदिर स्थित है। तो माँ वैष्णो देवी के हम दर्शन करेंगे और इसके बाद माँ के मंदिर के से ढाई किलोमीटर और ऊपर पहाड़ पर काल भैरव बाबा का मंदिर स्थित है। तो उसके बाद में फिर हम काल भैरव के दर्शन करेंगे और इसके बाद में वहाँ से हम नीचे आएँगे। अर्धकुमारी भी पहले पड़ता है तो अर्धकुमारी के भी हम दर्शन करेंगे। इसके बाद वहाँ से हम वापस कटरा आएँगे। इसमें जितना भी समय लग जाए, उसके बाद कटरा के आसपास के जो प्रसिद्ध मंदिर हैं और पर्यटन स्थल हैं, उनको हम देखेंगे। उसके लिए एक दिन का हमने समय रखा हुआ है। इसके अंतर्गत कटरा में एक बहुत ही प्रसिद्ध भोले बाबा का, महादेव का शिव मंदिर है, जो कि शिव खोरी शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है और ये बहुत ही दिव्य और अद्भुत है। यहाँ पर एक गुफा के अंदर, बहुत ही ठंडी और शीतल गुफा के अंदर महादेव प्राकृतिक रूप से बने हुए हैं, जो चट्टानों से पानी गुजरता है उससे, और अन्य देवी देवता भी वहाँ पर बने हुए हैं। इस मंदिर में बहुत ही अधिक आध्यात्मिक शांति की प्राप्ति होती है। अधिकांश लोगों को इस मंदिर के बारे में, शिवखोरी मंदिर के बारे में पता ही नहीं है, इसलिए वो कटरा से वैसे ही लौट आते हैं। तो हम इस मंदिर में भी जाएँगे, शिवखोरी बाबा के दर्शन करेंगे। और शिवखोरी बाबा के मंदिर के पास ही चंडी माता का मंदिर है और यहाँ पर 4 अप्रैल 2011 को पिंडी रूप में माता स्वयं प्रकट हुई, तो इस मंदिर के भी दर्शन करेंगे। तो कटरा से शिवखोरी के लिए जब हम आगे बढ़ते हैं तो इसी सड़क पर सात किलोमीटर दूर बाबा जीतो का प्रसिद्ध मंदिर पड़ता है। बाबा जीतो माता के परम भक्त थे, तो इनकी यहाँ पर बड़ी भव्य मूर्ति स्थापित है और बहुत प्यारा मंदिर है। और इसी सड़क पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो कटरा से लगभग तेरह किलोमीटर दूर बाबा धनसर का मंदिर पड़ता है। ये बहुत ही प्राकृतिक वातावरण में बना हुआ है। एक प्यारा सा कुंड है, छोटा सा झरना है और भव्य यहाँ पर मंदिर है, तो इसके भी हम दर्शन करेंगे। और इसके बाद में फिर और यहाँ से आगे बढ़ने पर लगभग कटरा से 15 किलोमीटर पर नव देवी का बहुत ही सुंदर और प्यारा मंदिर स्थापित है। इसमें गुफा के अंदर जाने पर एक बहुत पतली सी सकरी सी गुफा है और इस गुफा में अंदर जाने पर नव देवी स्थापित हैं। और फिर अंत में 80 किलोमीटर के लगभग शिवखोरी बाबा का मंदिर पड़ता है। तो इन सब मंदिरों के हम दर्शन करेंगे और फिर अगले दिन हम कटरा से जाएँगे पटनी टॉप हिल स्टेशन।
पटनी टॉप कटरा से पचासी किलोमीटर की दूरी पर स्थित बहुत ही प्रसिद्ध हिल स्टेशन है, जहाँ पर गर्मियों में यानी कि अप्रैल, मई, जून में तो मौसम बहुत सुहाना होता है, ठंडी ठंडी हवाएँ चलती हैं, काले बादल, बारिश रिमझिम होती है और ठंड में यहाँ पर दिसंबर जनवरी के महीने में दो दो फीट के करीब सड़क के दोनों ओर बर्फ जमी होती है, पूरा पटनी टॉप बर्फ से ढका रहता है। तो सैलानियों के लिए ये भी बहुत ही प्रसिद्ध जगह है जो उनको अपनी ओर खींचती है। यहाँ पर भी अनेक मंदिर हैं और रोप वे है जिसका कि वो आनंद लेते हैं। तो कटरा से हम पटनी टॉप जाएँगे और फिर पटनी टॉप के बाद हम जाएँगे श्रीनगर। श्रीनगर के जो प्रमुख पर्यटन स्थल हैं, देखने योग्य सुरम्य वादियाँ हैं, इनके हम आपको दर्शन कराएँगे। श्रीनगर में हम डल झील की सैर करेंगे। यहाँ पर शंकराचार्य जी का बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, शंकराचार्य मंदिर के नाम से जाना जाता है। वैसे ये भोले बाबा का मंदिर है, महादेव का मंदिर है और जगत गुरु शंकराचार्य ने यहाँ पर तपस्या की थी, इसलिए इसे शंकराचार्य मंदिर कहते हैं। और इसके बाद में श्रीनगर के में मुगलों के द्वारा बनाए हुए जो प्रसिद्ध गार्डन हैं, जैसे कि चश्मे शाही गार्डन है, दिलशाद गार्डन है, शालीमार गार्डन है, इन बागों का, इन गार्डन्स का जो खूबसूरत नज़ारा है, फूल, पत्तियाँ, वृक्ष, झरने, ये सारी चीजें हम देखेंगे और इनसे संबंधित सारी इंफॉर्मेशन स्टेप बाइज स्टेप आपको देंगे। इसी के साथ में यहाँ पर एक ट्यूलिप गार्डन भी है। ट्यूलिप का अर्थ होता है एक ही प्रकार के पौधे और फूलों की क्यारियाँ। तो ट्यूलिप गार्डन में एक ही जो प्रकार के फूल होते हैं, जैसे गुलाब का फूल है तो लाइन से गुलाबी गुलाब के होंगे, इस तरह का ये गार्डन होता है। यदि आपने सिलसिला फिल्म देखी है तो उसमें जो अमिताभ का गाना था कि देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, तो वो ट्यूलिप गार्डन कहलाता है कि एक ही रंग के फूल आधे किलोमीटर, एक किलोमीटर तक फैले हुए हैं। लेकिन ट्यूलिप गार्डन के साथ में जो समस्या है वो ये है कि ये वर्ष में केवल दो महीने मार्च और अप्रैल में ही खुलता है, तो वहाँ जाना इस बार इस समय चूँकि ये जून चल रहा है तो संभव नहीं होगा। इस तो श्रीनगर के जो लोकल साइट सीन्स हैं, दर्शनीय स्थल हैं, उनको देखने के बाद फिर अगले दिन हम जाएँगे सोनमर्ग, जहाँ पर मई और जून में भी बर्फ मिलती है, स्नो देखने के लिए मिलता है, स्नो एक्टिविटीज होती हैं। श्रीनगर के निकट तीन बहुत प्रसिद्ध चीजें हैं जिन्हें देखने के लिए और जिनका आनंद लेने के लिए न केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया के सैलानी यहाँ पर आते हैं, और वो हैं सोनमर्ग, गुलमर्ग और पहलगांव।
यदि पहलगांव की बात की जाए तो ये जब हम जम्मू से श्रीनगर के रास्ते में जाते हैं तो श्रीनगर से कुछ पहले ही जब अनंतनाग में होते हैं तो वहीं से दाहिने तरफ इसका रास्ता कट जाता है। तो जो लोग अपने वाहनों से आते हैं वो पहले पहलगांव हो लेते हैं, फिर पहलगांव से वापस आकर उसी हाईवे पे आ जाते हैं एन एच फोर्टी फोर पर, और फिर आगे बढ़ते हुए श्रीनगर पहुंचते हैं। और फिर श्रीनगर से आगे दाएं साइड और बाएं साइड एक एक ये बहुत प्रसिद्ध स्थल है, सोनमर्ग और गुलमर्ग। तो सोनमर्ग और गुलमर्ग में मई और जून में भी काफी बर्फ मिलती है, जबकि पहलगांव में इस समय बर्फ नहीं होती। लेकिन लेकिन पहलगांव प्राकृतिक रूप से बहुत ही सुंदर और प्यारा है। और इसके साथ ही अमरनाथ यात्रा का जो बेस कैंप है वो भी पहलगांव में ही लगता है। अमरनाथ यात्रा पहलगांव से ही शुरू होती है और उसका दूसरा जो बेस कैंप है वो बालटाल में लगता है। संभव नहीं होगा। इसके बाद में फिर हम श्रीनगर से आएंगे जम्मू, और जम्मू के जो प्रसिद्ध मंदिर पर्यटन स्थल है उनको देखेंगे और आपको दिखाएंगे। जम्मू में रघुनाथ मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध और प्यारा मंदिर है, इसे हम देखेंगे। भगवान श्री राम का है, इसके साथ महादेव सहित और भी अनेक देवी देवताओं के साथ में मंदिर बने हुए हैं। इसके बाद जम्मू का अमर पैलेस म्यूजियम, जहां पर कि यहाँ के राजा महाराजाओं की संस्कृति को, उनकी कला को यहाँ पर सुरक्षित किया गया है, उनके इतिहास को यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। तो अमर पैलेस म्यूजियम को हम देखेंगे। और इसके बाद में फिर यहाँ का एक प्रसिद्ध पीर खो मंदिर है, जिसे अमरनाथ गुफा मंदिर भी कहा जाता है, और ये भी माता का मंदिर है और बहुत ही प्यारा मंदिर है, जहां पर एक सकरी सी गुफा से बिल्कुल नीचे उतरा जाता है और वहां पर शिव का भी मंदिर है, पार्वती के मंदिर है, और नीचे उतरने पर वे अन्य देवी देवताओं के मंदिर ये पीर खो मंदिर में बने हुए हैं। तो इस मंदिर को हम देखेंगे। इसके बाद जम्मू में है चार धाम मंदिर, तो चार धाम मंदिर को देखेंगे। इसके बाद जम्मू का बहुत ही प्रसिद्ध जो फोर्ट है, बाहू फोर्ट, बाहू का किला, जो कि यहाँ की चिनाब नदी के बाएं तट पर स्थित है, पहाड़ी के ऊपर। इस बाहू फोर्ट को हम देखेंगे और बाहू फोर्ट के अंदर माँ काली का बहुत ही भव्य मंदिर बना हुआ है और इस माँ काली के मंदिर को देखेंगे। बाहू फोर्ट में ही मछली घर बना हुआ है या उसी के पास में मछली घर है, या मछलियों का आप एक तरह से संग्रहालय कह लीजिए, एक्वेरियम है। इस मछली घर को देखेंगे। और बाहू फोर्ट के पास ही बाग ए बाहू यानी कि बगीचा उद्यान बना हुआ है, बहुत ही प्यारा, अनेक प्रकार के पुष्पों झरनों से सुसज्जित, इसे देखेंगे। और इसके बाद बाहू फोर्ट में ही फाउंटेन साउंड म्यूजिक शो होता है, जहां विभिन्न प्रकार के रंग बिरंगे झरनों का बहुत ही प्यारा दृश्य उपस्थित होता है और रात में यहाँ पर साथ में म्यूजिक चलता है, रंग बिरंगी लाइटें होती हैं। तो इन सारी चीजों को हम देखेंगे और आपको दिखाएंगे और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि इन सब चीजों का यदि आप आनंद लेना चाहते हो तो आपको ये यात्रा किस प्रकार संपन्न करनी चाहिए। तो अब हम इस यात्रा का प्रारंभ करते हैं और इससे संबंधित एक एक करके सारे वीडियोस आपको उपलब्ध कराते हैं।